हेलो प्यारे बच्चों, खक्षया सात्मी गणित की प्रशनावली 12.3 में आपका स्वागत है आज हम करेंगे प्रशनावली 12.3 बीजिये वेंजक तो आईए प्रसंद संख्या एक से शुरू करते हैं प्रसंद संख्या एक है यदि M बराबर 2 है तो निमलिक्त के मान गयात कीजिए यहां पर हमें M का मान दिया हुआ है, हमें एक चर है उस चर का मान हमें 2 दिया हुआ है तो हमें इन पर तेक को हल करना है तो जहाँ जहाँ पर M है वहाँ पर हम M का मान ने 2 रखके इनको हल करेंगे इनके मान निकालेंगे बच्चो M का मान दे रखे हैं हमें 2 और हमें M माइनस 2 का मान ग्याद करना है फेस्ट पार्ट के अंदर तो जहाँ पर M है वहाँ पर हम क्या रख देंगे 2 तो इसके अंदर M का मान 2 रखने पर हमारे पास M गटा 2 है जो बराबर हो जाएगा 2 गटा 2 जहां पर M था महाँ पर हमने क्या रख दिया 2 गटा 2 बराबर 0 तो M गटा 2 का मान हो जाएगा 0 सेकिंड पार्ट है 3 M गटा 5 यहां पर भी हम M की जगे दो रखेंगे तो 3 गटा 2 गटा 5 3 गटा 2 6 गटा 5 बराबर 1 थर्ड पार्ट है 9 गटा 5 M 9 गटा 5 M की जगे रखेंगे हम 2 9 गटा 5 गटा 2 9 में से गया 10 गटा का 1 बचेगा चोथा पार्ट है 3 M की 2 गटा 2 M गटा 7 तो जहां पर M है वहां पर रखेंगे हम 2 M का वर्ग यानी 2 का वर्ग गटा 2 गटा 2 गटा 7 तीन गटा 2 का वर्ग 2 गटा 2 गटा 2 गटा 2 गटा 2 गटा 7 यह हो जाएगा मारे पास तीन गटा 4 गटा 2 गटा 7 गटा का 7 और गटा का 4 गटा के 11 गटा है दुनों गटा हैं जोड़ जाएगे और जो साइन है निसान हो गटा का आएगा 12 में से गटा 11 गटा का वार्ग यह हमारा मान होगा पांच वार्ट है 5 एम बटे 2 गटा 4 पांच एम यानि 2 एम का मान है 2 बटे 2 गटा 4 पांच गुणा 2 दस बटे 2 गटा 4 दस को भाग देंगे 2 से 5 आएगा गटा में 4 पांच में से 4 गया एक यह हमारा मान हो जाएगा प्रसंद संख्या 2 है यदि P बराबर है माइनस 2 तो निमलिक्त के मान गयात कीजिए अब इस प्रसंद में बच्चो चर है वो M की जगह के आ गया P तो जहाँ पर P है वहाँ पर हम माइनस है दो रख देंगे उनका मान निकालेंगे इसी प्रकार प्रसंद संख्या 3 है निमलिक्त वेंजिकों के मान गयात कीजिए जब X पराबर है माइनस 1 प्रसंद संख्या 3 के अंदर जो चर है वो X है तो जहाँ पर X है वहाँ पर गटा का एक रख देंगे तो आईए इनको बारी-बारी से करते हैं फेस्ट पार्ट बच्चो च्यार पी जमा साथ तो यहाँ पर P की जगह हम रख देंगे दो च्यार गुना पी च्यार गुना माइनस 2 जमा साथ मराबर हो जाएगा च्यार गुना माइनस 2 माइनस के आठ और जमा के साथ गट जाएंगे हमारे पास बचेगा गटा का एक सेकंड पार्ट है माइनस तीन पी की दो जमा च्यार पी जमा साथ तो यहाँ पर भी जहाँ पर P है वहाँ रख देंगे माइनस 2 वर्ग जमा च्यार गुना पी च्यार गुना माइनस दो जमा साथ अब यहाँ पर हमारे पास माइनस तीन माइनस दो का वर्ग माइनस दो गुना माइनस दो जमा के च्यार क्योंकि माइनस गुना माइनस हो जाता है जमा तो यह आएगा जमा के च्यार फिर च्र गुना माइनस दो माइनस के आठ फिर जमा साथ यह हमारे पास हो गहाँ तीन माइनस तीन गुना च्र माइनस के बारा के आठ और जमा के साथ आगे अल करेंगे इसको माइनस के बारह हैं और माइनस के आठ हैं दोनों माइनस माइनस के हैं जुड़ जाएंगे माइनस के 20 जमा का 7 अब एक जमा है एक गटा है गटेंगे बच्चो एक गटा है और एक जमा तो गट जाएगा 20 में से गटा साथ बचेगा मारे पास तेरा निशान आएगा घटा वड़ा जो बीस है वो घटा का है तो घटा का निशान आएगा यही मारा आंसर हो जेए थर्ड पार्ट है पी का मान यहां पर रखेंगे है माइनस दो तो माइनस दो गुणा पी की तीन माइनस दो की खाथ तीन घटा तीन गुणा पी का वरग माइनस दो का वरग जमा च्यार गुणा पी माइनस दो जमा साथ जहां पर बच्चो पी है वहाँ पर हमने पी का मान माइनस दो रख दिया है आगे अल करेंगे माइनस दो गुना माइनस दो का घन बच्चो माइनस दो का घन हो जाएगा माइनस दो की गुना माइनस दो से तीन बार दो गुना दो च्यार च्यार दुनी आठ अब निसान आएगा घटा का क्योंकि मैंने बता था कि अगर घटा के उपर जो खात है वो है वी समसंख्या तो निसान आएगा घटा का और घटा के उपर जो खात है वो है समसंख्या दो चेर्च है तो निसान आएगा जमागा तो यह आजाएगा मारे पास गटा का 8 गटा 3 माइनस 2 का वरग 2 का वरग उता 4 माइनस के उपर है घात समसंग क्या तो जमा हो जाएगा जमा का 4 फिर 4 गुना माइनस 2 माइनस 8 जमा 7 आगे अल करेंगे इसको माइनस दो गुणा माइनस आठ माइनस गुणा माइनस पलस शोड़ा फिर है तीन गुणा च्यार माइनस के बारे फिर है गटा के आठ जमा के साथ अग्यल करेंगे इसको सोड़ा जमा का साथ जमा का तेईस जमा के गटा का बारे गटा का हाट तो गटा के बीस तेईस गटा बीस तीन यह यह मारा मान हो जाएगा परसुन संख्याती ने निम्लिक त्वेंज को के मान ग्यात कीजिए जब X बराबर हो गटा का 1 यह एक्स का मान गटा का 1 रखना हमें हैस्ट पार्टेस का दो एक्स गटा साथ तो जहाँ पर एक्स है वहाँ पर रख देंगे गटा का 1 दो गुना गटा का एक और इसके बाद है फिर गटा साथ दो गुना गटा का एक उज़ेगा गटा की दो जमा सुरी गटा यह यहाँ पर गटा है साथ यह हमारे पास आएगा गटा का दो गटा का साथ गटा के नो यह हमारा अंसर हो जाएगा सेकेंड पार्ट में है गटा x जमा 2 जहां पर x महां रखेंगे हम गटा का 1 जमा दो एक गटा हमारे पास पहले से है एक x कमाण हो जाएगा गटा गटा हो जाएगा जमा 1 जमा 2 तीन हाजएगा थर्ड पार्ट x की 2 जमा 2x जमा 1, x की जगह माइनस 1 कवर्ग जमा 2 गुना x, x यानी माइनस 1 जमा 1, माइनस 1 कवर्ग 1, 2 गुना माइनस 1, माइनस 2 जमा 1, 1 और 1, 2 गटा 2, 0 चौथा पार्ट है 2x की 2, गटा x गटा 2, 2x की 2 जमा 1, गटा 2, यानी माइनस 1 कवर्ग, गटा x, माइनस 1, गटा 2, यो जिएगा, माइनस 1 कवर्ग 1, गटा और गटा, जमा 1, गटा के 2, 2, 2 गुना 1, 2, जमा 1, गटा 2, ये आएगा, 2 और 1, 3, गटा 2, एक अंसर, तो इसका माण हो जाएगा, एक, परसन संक्या चार है, यदि A बराबर 2 हो, और B बराबर माइनस 2, तो निमलिक्त के माणे ग्याद कीजिए, पहला पार्ट है, A की 2 जमा, B की 2, परसन संक्या चार है, यदि A बराबर 2, B बराबर माइनस 2 हो, तो निमलिक्त के माणे ग्याद कीजिए, यहाँ पर हमें तीन पार्ट दिये हैं, इनके अंदर हमें A का माण लेना है, 2 और B का माण माण माइनस 2, दोनों चलों का माण रखें, इनको हल करना है, पहला पार्ट है A की 2, जमा B की 2, A का मान रखेंगे, 2, 2 का वरग, जमा B का वरग B है, माइनस 2 का वरग, जहां पर A था वहाँ रख दिया, B था वहाँ पर है, माइनस 2, 2 का वरग 2, 4, जमा, अब यह माइनस 2 का वरग भी क्या होगा, जमा के 4, क्योंकि माइनस के उपर घात है, वो समसंख जमा ए बी, ए है दो, और बी है माइनस दो, जमा बी का वर्ग माइनस दो का वर्ग, दो का वर्ग, दो का वर्ग, च्यार, दो गुना माइनस दो, माइनस च्यार, जमा माइनस दो का वर्ग, जमा के च्यार, च्यार गटा, च्यार जीरो, या जाएगा च्यार, थर्ड है ए स्के माइनस B स्केर A का मान है 2 2 का वर्ग गटा B यानि गटा 2 का वर्ग 2 का वर्ग 4 गटा माइनस 2 का वर्ग जमा के 4 4 गटा 4 या जाएगा 0 तो यहमारा चौत्था सवाल यहां पर complete होता है परसन संके 5 है बच्चो जब A बराबर 0 और B बराबर माइनस 1 हो तो दिए विवेंजिकों के मान ग्याद कीजिए यहां पर हमारे पास 2 चर हैं 1 A और A के B तो जहां पर A है वहाँ 0 रख देंगे और जहां B है वहाँ पर माइनस 1 रख देंगे first part है 2 A जमा 2 B 2 गुणा A A यानि 0 जमा 2 गुणा B माइनस 1 2 गुणा 0 क्या होगा 0 के किसी के साथ भी गुणा क्या होती है 0 2 गुणा माइनस 1 माइनस 2 0 गटा माइनस 2 आज़े आएगा माइनस के 2 second है 2 SBR जमा B SBR जमा 1 2 गुणा A का वरग 0 का वरग जमा B का वरग माइनस एक का वर्ग जमा एक बच्चो जीरो का वर्ग करो जीरो का घन करो जीरो यह आएगा तो दो गुणा जीरो घटा एक का वर्ग यह आएगा जमा का एक जमा एक दो गुणा जीरो जमा एक और एक दो तो यह आज यह आएगा आपके पास दो थर्ड है दो इसकेर बी जम जमां दो ए ब puòबी श्केर जमां A B माल रखेंगे 2 गुणा A स्केर 0 का स्केर गुणा B माईनस एक जमां 2 गुणा A ए यह यह इनी 0 गुणा B का वरग которойám गांप माईनस एक का वरग जमां A B 0 गुणा माईनस 1 0 का वरग जीरो यह हो जाएगा दो गुना जीरो जीरो दो गुना जीरो गुना माइनस एक क्योंकि जीरो के साथ कितनी भी गुना करो जीरो ही आएगा तो जीरो गुना दो जीरो गुना माइनस दो जीरो आएगा फिर दो गुना जीरो गुना माइनस एक कावर यह भी जीरो आएगा स्केर जमा एबी जमा दो ए यानि जीरो का स्केर या वर्ग जमा एबी जीरो गुना बी माइनस एक जमा है दो जीरो का वर्ग जीरो जीरो गुना माइनस एक भी जीरो जमा दो जीरो जमा जीरो जमा दो या आज एगा हमारे पास तो बच्छों की गुना किसी के साथ भी क्या ह जीरो